आज से लगभग 22 साल पहले तक टेलिविजन सेट्स वाले हर घर में ऐसे नजारे आम थे घंटो छट पर धूप में खड़े हम एंटीने को जारो तरफ खुमाते रहते थे इस उमीद के साथ कि शायर तस्वीर कुछ साफ हो जाए लेकिन 22 साल पहले इस दिशा में एक क्रांती आई बंदू क्या बारूत के सहारे नहीं बलकि एक छोटे से तार के सहारे जिसने हर घर में पहुँच कर हर टेलिविजन की तस्वीर बदल दी वो तार था केबल टीवी का तार जिसे हर घर से जोडने में एहम भूमी का निभाई केबल टीवी ओपरेटर्स ने अब हमें धूप में खड़ा नहीं होना पड़ता था क्योंकि हमारे लिए वो राद भर जाक कर आस्मान से मनुरंजन के नए ठीकानों को ढूंडते थे धीरे-धीरे चैनल्स बढ़ते गए, धीरे-धीरे कंजूमर्स बढ़ते गए और धीरे-धीरे बढ़ता गया विश्वास, कंजूमर्स और केबल टीवी ओपरेटर्स के बीच और आज ये विश्वास 22 साल पूरे कर चुका है और अपनी सिल्वर जुबली की तरफ तेजी से कदम बढ़ा रहा है हाल की दिनों में इस विश्वास को जुटलाने की कोशिशे होने लगी ये कोशिशे की निजी डिटीएच कंपनियों ने सरकार के केबल डिजिटाइजेशन से संबंदित निर्देशों को डिटीएच कंपनियों द्वारा अपने विज्वापनों के सहारे तोड मरोड कर पेश किया गया उन्होंने कंजूमर्स के मन में ये बिठाने की कोशिश की कि एक जुलाई 2012 के बाद केबल टीवी के माधियम से प्रसारण बंद हो जाएगा इसलिए आप जल्द ही डिटीएच सेवाओं का प्रियो करना शुरू कर दे डिटीएच कंपनीज के त्वारा फ्हलाई गई ये बाते बिल्कुल बे बुनियाद है सच तो ये है कि 31 अक्टूबर 2012 से केबल टीवी उन्नत तक्नीक की तरफ एक कदम और आगे बढ़ा रहा है क्योंकि इस दिन से डैश यानी डिजिटल अड्रेसिबल सिस्टम के फेस वन की शुरूआत हो रही है ब्रोडकास्टिंग और केबल टीवी इंडस्टी पूरी तरीके से एनलोग सिस्टम पर काम कर रही थी यह बढ़कर एक हजार से भी ज्यादा की शम्ता हमारी प्रसानी शम्ता हो जाएगी डीटी एच कंप्रीज के महेंगे विज्यापनों के बावजूर कंजियूमर केबल सर्विसिस के साथ बना हुआ है कंजियूमर के केबल टीवी से इस जुडाव की वजा है केबल टीवी की बहुतर सेवा है हम आपको बताते हैं केबल टीवी और डीटी एच दोनों की ही खूबया और खामया और ये फैसला आपकर छोड़ते हैं कि आपके लिए बहुतर विकल कौन सा है बात अगर तक्नीक की की जाए तो केबल टीवी और डीटीएज दोनों में ही डिजिटल ट्रांस्मीशन की सुविधा है डीटीएज में आधी रात में आपका बैलन्स खत्म बताते हुए आपके स्क्रीन से टेली कास्ट गायब हो जाने के सुविधा आपको मिलेगी लेकिन केबल टीवी ओपरेटर्स इस बात पर तो एकदम से आपका कनेक्शन नहीं काटेगा कि आपने बिल नहीं दिया है केबल टीवी देखते हुए बेशक आप अपने मन पसंद प्रोग्राम में पूरी तरह डूप सकते हैं लेकिन टीटीएज खरीदने पर आपको अपने प्रोग्राम के साथ साथ अपनी छट पर भी थोड़ा ध्यान देना होगा क्या जाने कब किसी बंदर महाशे को शरारत सूजे और वो आपके एंटीने को हिला कर आपकी टीवी स्क्रीन को ब्लैंक कर दे केबल टीवी आपको पोस्ट पेट सुविधा मोया कराता है यानि पूरे महीने टीवी देखे और बाद में पैसे दीजिए लेकिन डीटीएज सर्विस में ऐसा नहीं है डीटीएज सुविधा पाने के लिए हमेशा आपको प्री पेट कूपन ही लेना होगा साथी रिचार्ज करने के प्रोसेस से भी आपको हर बार गुजरना होगा केबल टीवी पर प्रसारित होने वाले सिटी चानल आपको अपने शहर से जोड़े रखते हैं और आपकी शहर में हो रही हर छोटी बड़ी बात से रूबरू कराते हैं केबल ओपरेटर से आप जब चाहे जल्द और आसानी से डायरेक्ट कॉंटक्ट कर सकते हैं साथ ही अपनी प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करा सकते हैं लेकिन डीटीएच में ये सब इतने कम वक्त में नहीं किया जा सकता जीटीएच में भले ही आपको कोई पैकेज लुभावने पैसों में दे दिया जाए लेकिन व्रिपेयर और सर्विस के नाम पर आपको अलग से पैसे भरने होते हैं लेकिन केबल कनेक्शन में रिपेरिंग के लिए आपको अलग से कुछ नहीं देना होता क्रिकिट मैच में भारत की जीत की खुशी केबल कनेक्शन DTH के मुकाबले कुछ सेकंड्स पहले देगा DTH सर्विस में आपको हमेशा अपना कूपन खरीदने के लिए मार्केट जाना होता है लेकिन अगर आपके पास केबल कनेक्शन है तो अपरेटर्स आपके घर पर ही कनेक्शन के लिए आता है अगर किसी महीने आपको पैसों की दिक्कत चल रही है तो ये बात इनसान तो समझ सकता है लेकिन मशीन्स नहीं केबल ओप्रेटर्स अपनी फीस भले ही एक महिने के लिए टाक सकता है लेकिन DTH सिस्टम आपकी परिशानी नहीं समझेगा उसे तो बस एक ही बात समझाएगी विचार्ज कूपर नमबर बेशक DTH को बड़ी-बड़ी मल्टिनैशनल कंपनीज चला रही हो और बड़े स्टार्स को विज्यापन के लिए करोडो रुपया दे रही हो लेकिन केबल टीवी ओपरेटर्स के लिए उनके स्टार तो है उनके कंस्यूमर्स और बहतर सेवाओं के साथ कमाने के लिए है उनक विष्वास